हेलो स्टूडेंट्स तो स्टूडेंट्स आज हम आपका class 12 mathematics में जो आपका second chapter है inverse trigonometric function इसको further proceed कर रहे है exercise 2.2 आज इसके start कर रहे है last time students मैंने एक आपको इसका concept वीडियो इसमें formula मैंने आपको समझाये थे जो इस exercise में use होने वाले वो कराये थे make sure कि आपने वो questions students जरूर मेरा नाम है more than 570 video lectures अभी तक मैं YouTube पर बना चुका हूँ physics, chemistry, mathematics समया पर पढ़ते हैं दिखेगा students very first question NCR tip में जरूर रखें उसी के questions है, prove the following, 3 sin inverse x is equal to sin inverse 3x minus 4 of x cube where x belongs to ये ताकि function invertible बन जाए, इसलिए वो conditions लिखी रहती है, आप चाहो तो इसे ignore कर सकते हो Otherwise आप देखना चाहो तो वो satisfy कर रही है आपकी invertible function को, आपने मेरा concept video देखा हुआ जहाम इने invertibility सिखाई थी आपको इस lesson की ठीक है, तो मैं कहता हूँ कि आप उसको छोड़ सकते हो, इसके algebra में ध्यान दे सकते हो, ठीक है न, otherwise आप curious हैं ध्यान भी दे सकते हैं चलिए ठीक है, मैं बोलाँ student से solve करना है, पहला दूसरा जो question है students, ये question sin 3 theta और cos 3 theta पर based question है, NCRT के sin 3 theta, cos 3 theta के formula होते हैं और 10 3 theta का भी formula होता है, उने के लिए तो ये class 11th में introduce किया गया था, लेकिन unfortunately वहाँ पर ये use नहीं होता था, कहीं पर भी, इस class 12th में भी, NCRT में ये एक सिर्फ इस जगे पर, पहले दूसरे question में, और एक जहां तक मुझे आद है exercise 5.6 के question number 7 में सायर ये use हुआ है, आपकी book के आगे जाकर, बस, इसके अलावा कर ये use नहीं होता, आप इसके एक बार ध्यान से सुन लिजेगा जरा, एक formula होता है, sin 3 theta is equal to, क्या होता है, student sin 3 theta is equal to, 3 sin theta minus 4 sin 3 theta, चीगे न, आप इसे memorize कर लिजे, वैसे तो मैंने class 11th में छोटी से सिट्रिक टाइप की बताया थी, जिससे मुझे याद रहता है, otherwise, याद कर सकता है, आप अपनी हिसाब से इसको, sin 3 theta is equal to, क्या मैंने बोला, 3 sin theta minus, ये formula है, अगर आपको ये formula आता था था न, तो आप देखते इस question को समझ गए, ये question वही है, कि कहीना कहीन 3 minus 4 cube x की power, 4 sin की power cube, 3 something, बहुत कुछ parity match कर रही हैं, आपको इससे, लेकिन करने का procedure क्या होगा, वो important है, वैसे आप देख पारें, कि x is equal to, कहीना कहीन, sin theta रखा जा रहा है, तो उससे ही सारा काम हो गया, है न, अब वो x is equal to sin theta, या थो आप डिरेक्ट बोल दो कि x is equal to, let x is equal to sin theta, ऐसा कुछ, otherwise, एक procedure कि थ्रू इससे होगा, इससे, this implies, x is equal to sin theta, हम sin को उस तरफ जब ले आएंगे, shift कर देंगे, तो x is equal to sin theta, एक हमें, एक हमने input अपने ले रख लिया, ये आप कुछ भी इसे नाम देदेना, equation 1, let's say, बस ये अब हमारे सारे काम करा देगा, बहुत easy हो जाने वाला question, देखेगा students, इस ची theta, तो sin 3 theta को चलिए, मैंने फिलाल ऐसे ही लिख दिया, 3 of sin theta, in place of sin theta, I can write, x minus 4 sin cube theta, cube theta यानी की x cube, clear है न, वो ही story जो हम करना चारे थे, follow, वो ही हमने हाँ पर करवा दी, इससे हुआ क्या student फायदा, इससे कुल मिलाकर इतना आपको फायदा हो गया, कि हम बोल सकते है, 3 theta is equal to sin inverse 3 x minus 4 x cube, यहान से समझ लिजिए इस question को, यह हो गया, अब आपको दिख रहा है कि काफी हद तक ना अपने similar बना दिया question को, जो पूछा गया था, वो ही काफी हद तक हमने कर दिया students, अगर आप देख पा रहे है, 3 theta is equal to sin inverse, यह यह चीज, वो चीज, उसकी right hand side, देखिए, match कर नहीं है, हाँ, देखिए, search करें, equally है, क्योंकि theta कहीं भी question में mention नहीं किया था, इसलिए हमें इस theta को eliminate करवाना होगा, तो students, अगर हमें theta को यहाँ से eliminate करवाना है, तो मुझे क्या करना होगा, मुझे कुछ खास नहीं करना होगा, मुझे इस theta की value रख देने होगी, जो मैंने suppose की थी, वहाँ पर, तो मैं इसे यहाँ से value place कर दूँगा, theta की value कितनी, sin inverse x, and it is equal to sin of inverse 3x minus 4x, यह बिल्कुल tip में रहना चाहिए, question ज्यान रखना होगा, और मैं एक बात सीधे, आप honestly कहना चाहूँगा, कि इस question को देखकर, ऐसा मैं सोचना कि सब कुछ रही है, इस पर क्या आगया, बहुत ज़्यादा बोलने के लिए कुछ है नहीं, ऐसा मत समझना कि हर्द आगया, इसा ही होगा, inverse trigonometric, यह पहले दो question मैं कहता हूँ, exceptional question है, आप चाहूँ तो इन्हें लास्ट में भी कर सकते हो, जब आपका दिमाँ खुल चुका होगा, inverse trigonometric, मेरी बात समझे हो इसलिए अभी से कोई anticipate मत करना, इस question को देख करके inverse trigonometry ऐसी यह करके, मैंना to be honest बोल दिया, देखें students, तो यह आपने देख लिया, इस तरह से, इसका solution आपके सामने, ध्यान से देख लिजिए, यह आपको इस तरह से follow करता है, अब कोशिस करना, जो second question है, उसे पहले जरूर try करना, तभी मेरा देखना, ठीक है ठीक है, अब देखते है next question, इसमें आते है students, बोला गया, three cos inverse axis, exact question, exact question, बस आपको जरूरत किया न, कि formula आपको आना चाहिए, जैसे आपको पता होना चाहिए, कि cos three theta का formula क्या होता है, जरूर नोट कर लेना इस एक तरफ, यह होता है, four cos cube theta आगे होता है, अब मैं ज्यादा बोल नहीं रखी कैसे होता है, मुझे एक trick से याद है यह formula, अगर आपको ज्यादे ही मन कर रहा है यह करने का, कि कैसी छोटी सी यह trick है, ऐसे कोई genuine trick नहीं है, कोई universal trick नहीं है, तो मेरे से पूछ लेना बार, मैं चल्लिए, ठीक है, फिला ल है, यह मेरा अपना मानने, और ऐसी अगर आप यहाँ पर देखें, students, यहाँ पर, यहाँ पर मेरा मानना यह है, कि sign, यहाँ पर वोई चीज हो गई फिर से, क्योंकि formula में पता है, मुझे sign ही आएगा चारो तरफ, तो sign को मैं थोड़ा कम करवा दूँगा, कम करवाने कम दब उसकी बड़ी quantity को मैंने negative करवा दिया, यह एक शोटी सी बात है, बस बाकिया अपना-पना है, अगर आप समझ पाए हो, तो जो मैं कहना चाहरा था, ठीक है, समझ भी बस होगी, आप कुछ नहीं करना, students, हमें just, वही exact काम करना है, इस formula को लेना है, let's say, cos inverse x is equal to theta, बोल देना वैसे ही आगे बढ़ाईए, जिस आपने last time किया था, इस formula पर आईए, और हम लिख सकते हैं, यहां से, cos of 3 theta को cos 3 theta ही लिख देंगे, चाहो तो आप यहीं से value रख सकते हो, theta की, otherwise नहीं तो नहीं, चलिए, ठीक है, is equal to 4 cos cube theta, आपको पता है, cos theta can be written as x, hence x cube minus 3 cos theta, that is 3x, 3x, clear है, हाँ, आप चाहते हैं, यहां से भी इसकी value को replace कर सकते हो, जैसे मैं आप कर रहा हूं, कि मैंने बोला, आप, देखें, मैं ऐसे बोल रहा हूं, कि 3 theta is equal to cos inverse 4x cube minus 3x, any problem, देखें, आपको पता है करना क्या, yes, very good, क्या करना है students, हाँ, excellent, आपने बोला 3 theta की value को replace करने, which can be written as cos inverse x, is equal to cos inverse 4x cube minus 3x, यह, any problem, यह, समय में आगे हैं बत, ठीक है, मैं ऐसे एक जगे लिख देता हूं आपके लिए, इस तरह से students आप देख सकते हैं, ठीक है, यह आप note कर लिजए, आराम से, simple solutions, clear है बस बात, बस इन दो questions पे छोटी सी practice रटना, इस लिए कह रहा हूं जादा इसके बार में क्योंकि ने formula आगे use में होते हैं, अगर use हो रहे होते हैं तो फिर आप practice में रहते हैं, इसलिए इन दोनों पर थोड़ा सा खास निगाहा रखना, question पूछा जा सकते हैं, चलिए, देखिए student, जो second आपका जो यह third question है, इस third question को कैसे करना है, third question को students, एक simple सा formula इसमें use होता है, वो आप जड़ा देखिए ध्यान से, एक formula, बहुत important formula इस exercise के भिहाब पर, कभी भी 10 inverse x plus 10 inverse y, अगर आपको दिखावा मिल गया, तो आपको ध्यान रखना है, चिए this will be equal to what, yes, this will be equal to 10 inverse, 10 inverse x plus y, over, जो भी sign, यहाँ plus था तो वहाँ plus ही लगाने, अब जो यहाँ लगा में, बस यह वही चीज़ है, ठीक है, formula को बिल्कुल बहुत ध्यान से देख लो, यह सबसे ज्यादा use होने वाला formula यही है, यहाँ पर, आपको समझ मा रहा है, कैसे हुआ थोड़ा सा आपको याद आ रहा होगा, कि 10 of x plus y का जैसे formula होता है, inverse में यह वैसे होता है, जो भी बी problem नहों से, अच्छा, देखेगा students, देखेगा, जैसे आपको देख रहा है, जैसे यह जो अपका plus का sign है, यह यहाँ पर plus का sign और जो भी plus का sign है, उसका opposite sign नीचे पर आया, यह बात अगर आपको ध्यान रहेगी तो अच्छा रहेगा, मैं इसको आप release, हटा रहे हो यहाँ से आप note कर दीजे, मैं इसका reference लूँगा, ठीक है, देखे लिजे solutions, आप क्या देखेंगे ही यहाँ पर की 10 inverse, वो x plus y बनावा हम इसी लिक सकते है, 10 inverse, इसको इसको add कर दी में, 2 by 11, वो formula की according में काम कर रहा हूँ, plus 7 by 24, whole over में 1 minus 2 by 11 into 7 by 24, exact formula यूज मैंने किया, आप देखे लि उसी formula का students मैंने use किया, से मैंने as a x माना है, से मैंने as a y माना है, ये फिर आपका वही x हो गया, ये फिर आपका वही y हो गया, ये वही x हो गया, ये वही y हो गया, formula वही बन गया, 10 inverse x plus y over 1 minus x into y, exact formula, आपको justice से क्या करने है, थोड़ा सा solve, देखे, इंको थोड़ा सा solve कर ले 10 inverse, calculation कैसे करना ये भी थोड़ा सीख लीजे, 2 into 24 तो 48 होता है, ये आपको आता है, 7 into 11 is 77, ये आता है, अब आपको पता है क्या करना होगा इन दोनों को cross multiply, कर सकते हो बहुत बढ़िया, लेकिन मैं कहता हो मत करो, ऐसे लिख दो सिर्फ, अलि टाइम बरबाद मत करो उसमें, इसको ऐसे लिख दीजे, clear है, नीचे पर आप आप आईए, और क्या करिए, ये जो चीज है, कैसे करोगे, 7 into 14 हो गया न, तो ये 24 into 11 इधर आजाएगा, आप क्या बोल दो, सिर्फ ऐसे बोल दो, 24 into 11, आप तो करना ही पड़ेगा, 27 into 14, माइनस का, और नीचे वही 24 into 11 को ऐसे लिखती है, isn't it, ये चीज है, अब आपको से फाइदा क्या होगा, ये दोने cancel हो जाएंगे, ये हमेशा का है, ठीक है न, students हम क्या कर सकते हैं, हम ऐसा कर सकते हैं, कि जो ये 10 inverse लिखा हुआ है आपका, इस 10 inverse में, 48 plus 77 को add करो, 8, 7, 15 होता है, 7, 8, 11 होता है, 12 होगे, नीचे ये और माइनस हो जाए का उससे कितना, 14, clear है, students, बस, ठीक है, आप देख लिजिए, इसका हमें क्या करना है, जस एक short calculation करना है, ये 14 लिखा वाया है, ठीक है, 10 inverse, 125 को ऐसे का, ऐसा ही रहने दीजिए, 264 में से आप 14 माइनस कर लिजिए, 4-4, 0, 26-125, 250, बहुत इसी लिए आपको ये students आपने देख लिया, अब इसको आप चाहें तो ऐसे देख सकते हैं, ये आपके सामने इस तरह से रहा solution, ये ही आपको proof करना था, इंस proof, ठीक है न, देख लिजिए, बहुत simple formula लगा है, ये ही करना है, लेकिन धियान रखना formula को, आगे बढ़ते है, ये students एक fourth question है, कुछ खास नहीं है इसमें, simple question है, देखें ध्यान से देखोगे आप इसे, देखें मेरी बात ध्यान से, cool होकर सुनना, जैसे मैंने आपको सिखाया था, 10 to theta का कुछ formula, मैंने बताया था, last lecture मैं उसे discuss नहीं कर रहा हूँ, देख लिजिए, मैंने आपको बताया था, 10 to theta का formula होता है, over 1 minus 10 square theta, ये था normal without any inverse trigonometric, ये normal trigonometric function का formula था, अगर आप देखो ना, students इसी को, जो अपने पास हम use होता है, mostly जो इस exercise में use हो रहा है, वो होगा, 10 inverse x 2 के साथ है, ये use होगा, इसको आप लिखोगे, 10 inverse 2x over 1 minus x square, मेरा मकसद ना, उपर आले formula को लिखने का इसलिए है, students इस वाले को, ताकि आप थोड़ा correlate कर पाऊ, पहले हम ये पढ़ते थे, ये normal trigonometry है, inverse trigonometry में, काफी हुझ आपको similarity match करती भी नज़र आएंगे, जो first और second question है, आप चाहो तो इसको prove भी कर सकता हो, उसी तरह से, उसी class में ये use होता है, ये, वो नहीं होता, ठीक, जब आप इसको use करोगे, वहाँ students, तो आप देख सकते हो, कि यहाँ 2 10 inverse x है, आप सीधे 2 10 inverse x को open कर सकते हो, like this, तो मैं आप क्या कर रहा हूँ, मैं इसे just यहाँ से हटा दे रहा हूँ, सीधे आपने note कर लिया होगा, formula students, हम इसे सीधे क्या कर रहे, use कर रहे, हम इसे सीधे use करेंगे, तो 2 10 inverse x, आपको दिख रहा है कि यह x type का है, 2 10 inverse x, तो मैं क्या बोलूँगा, 10 inverse, उस formula की according, 2 into x, 2 into x, that is 2 into half, formula है न, 2 into x की value, 1 minus x square, x is what, half, half का square direct कर रहा हूँ, 1 by 4, clear है कि नहीं, यह मैंने direct हूँ था, 1 by 4 लिख दिया, जो भी लिखावा आगे सामने, plus करके वो add कर दिजिए, plus 10 inverse, 1 by students worth, yes 7, कुछ नहीं करना, simple calculation, answer आपके सामने, देख लीजे, 10 inverse, 2 2 gets cancelled, 1 बचा, यहां देखे, 4104, minus 1, 3, तो 3 by 4 बचा है, तो 4 उपर चले जाएगा, तो ऐसा बन जाएगा न, 4 by 3, कोई problem नहीं होगी, मैं समझता हूँ, आराम से कर दो, calculation, 4, 1 is a 4, minus 1, 3, 3 by 4 है, 4 उपर चले गया, उपर already 1 था, बस, plus 10 inverse, 1 by 7, अब जो आपने अभी last time, question number 3 किया, बस exact वोई, question number 3 को यहां अपलाई कर दो, same formula, 10 inverse x plus 10 inverse y is what, yes, exact formula अपलाई कर दिजे, 10 inverse y is x मान लीजे, इससे y, तो 10 inverse x plus y is, 10 inverse x plus y, whole over, whole over, 1 minus x into y, clear है, बस इसे जस्ट आपने क्या करना है, solve कर देना, ठीक है, कर दो, solve, देशे, 10 inverse, 4, 7's are 28, 3, 1's are 3, 28 plus 3, 31, 3, 7's are 21, लिख लिया, फिर पी चलो, कोई बात है, अब whole over students, हमें जो नीचे का चीज़ है, इसे लिखना है, नीचे की चीज़ को मैं लिख रहा हूं, देखेगा ध्यान से, 7, 3's are 21, 21, 1's are 21, 21, minus कर सकते हो, 4 को 21 में से, 17 न, 21 minus 4 17, 17 upon 21, कितना मैंने बोला, yes, 17 upon 21, very good, 21, 21 gets cancelled off, hence, this implies, result will be 10 inverse, 31 over 17, ठीक है, यही आपको शायद प्रूफ करने के लिए दे रखाऊगा, आप चेक कर लेते हैं, देख लेते हैं, आपको 10 inverse 31 over 17, ऐसे question पूछे जाते हैं, 1122 मारकर में, जरूर पूछे है अपने ऐसे question, इससे बीचेक हो जाते हैं, calculation बीचेक हो जाते हैं, short question होते हैं, इसलिए इने बिल्कुल underestimate मत करना, देख लीजिए, आप 2 10 inverse half, याप, आप, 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 आप,